जैस्री किष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत-बहुत हारदिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे कुम्भ राशी के बारे में कुम्भ राशी के राशी फल की चर्चा करेंगे तो कुम राशी वालों के 6 जन्वरी और 7 जन्वरी के राशी फल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें वह सुने तभी आप कुम राशी वालों के राशी फल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे ये राशी फल चंद राश पर आधारी थे यानि मून साइन पर जिन लोगों को अपनी राशी नहीं पता है वो लोग अपनी जन कुंडली में ये देख लिए कि चंद्रमा उनकी किस राशी में है जिस राशी में चंद्रमा है वो ही उनकी राशी है जिनके पास जन कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम राशी जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राश से देखवा सुन सकते हैं आज के दिन आप मांसिक रूप से खुद को मजबूत पाएंगे और चंद्रमा का गोचर आपके प्रथम भाव में है और प्रथम भाव में कुम्भ राशी है और कुम्भ राशी में ही गुरू का गोचर भी है और गुरू की पंचम द्रिष्टी पंचम भाव पर है सब्तम द्रिष्टी सब्तम भाव पर है नवम द्रिष्टी नवम भाव पर है और चंद्रमा की द्रिष्टी जो है सब्तम द्रिश्टी सब्तम भाव पर है तो गुरू और चंद्रमा की जो सयुक्त द्रिश्टी है वो सब्तम भाव पर है सब्तम भाव पर द्रिश्टी है तो सब्तम भाव विवाह का भाव है साधी का भाव है ब्यापार कारोबार भी देखते हैं सब्तमभाव से ब्यापारिक पार्टनर को भी देखते हैं सब्तमभाव से तो आपको ब्यापार कारोबार में सफलता मिलेगी ब्यापारिक पार्टनर से संबंद अच्छे रहेंगे और ब्यापार कारोबार में ज्यादा सफलता भी मिल सक होंगे पंचम भाव पर भी द्रश्टी रहेगी गुरू की और वो चंद्रमा के साथ में हैं तो आपको प्रेम संबंधों में भी सफलता मिलेगी सिच्छा में भी सफलता मिलेगी और प्रेमी प्रेम का के साथ आप समय भी बिता सकते हैं चाहे वो फोन पर सोसल मेडिया के थूँ या मिलकर भी बिता सकते हैं और कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं कहीं मिलने का प्लान बन सकता है सिच्छा में भी आपका मन लगेगा मन में एक आगरता रहेगी और सिच्छा में आप अच्छे प्रडाम पाएंगे आज के दिन और सिच्छा में भी सफलता मिलेगी प्रेम समंधों में सफलता मिलेगी बेर्थ के बाद विवास से बचना है इस बात का ध्यान रखना है संतान भी आज के दिन आपकी तरक्की करेगी और संतान से भी आपको लाब मिल सकता है या संतान को ला मिल सकता है तो ऐसा कुछ योग बनेगा ये आपका तो इसमें जो गजकेश्री योग बनेगा तो बहुत अच्छे प्रणाम मिलने वाले हैं कुम्बराशिवालों को तो पंचम भाव के प्रणाम काफी अच्छे मिलेंगे और सब्तम भाव पर भी द्रश्टी रहेगी तो सब्तम भाव के प्रणाम भी अच्छे मिलेंगे और नवम भाव पर भी द्रश्टी रहेगी पंचम भाव सिच्छा का भाव है, संतान का भाव है तो प्रेम संबंधों का भाव है तो इन सभी चीजों में आपको सफलता मिलेगी और सब्तम भाव जो है साधी का भाव है विवा का भाव है और अगर आप का प्रेमी प्रेमी का कोई साधी विवा करना चाहते हैं यानि आपके प्रेम संबंध पहले से हैं और प्रेम संबंधों को आप विवा संबंधों में बदलना चाहते हैं तो आज के दिन, यानि इन दिनों में मतलब जब ये गजगे स्रीयोग बन रहा है तो आप इस समय पर अपने घरवालों से बात कर सकते हैं और आपकी बात बन सकती है तो इस समय पर काफी अच्छे योग रहेंगे और काफी सफलता का दिन है आज के दिन आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी मित्रों सब्तम भाव के प्रणाम तो अच्छे मिलेंगे ही अगर आप व्यापार कारोबार करते हैं, नौकरी करते हैं तो वहाँ आपके पदोननती हो सकती है, बेतन बृद्धी हो सकती है इस तरह के प्रणाम तो मिलेंगे ही और नबम भाव पर भी दृष्टी रहेगी तो नबम भाव पर दृष्टी जो रहेगी तो भागे का साथ भी आपको मिलेगा और अगर उच सिच्छा ग्रहन कर रहे हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी और अगर पिता के साथ भी समंद अच्छे रहेंगे गुरू के साथ समंद अच्छे रहेंगे आपके बॉस के साथ समंद अच्छे रहेंगे अगर आप सरकारी नोकरी करते हैं या सरकारी इन लोगों से या गवर्मेंट से जुड़ा हुआ कोई कारे करते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी और आज के दिन आप मानसिक रूप से खुद को मजबूत पाएंगे मानसिक द्रड़ता के चलते मुश्किल फैसले भी आप आसानी से ले सकते हैं आपके साथ रहेगा बस आपको थोड़ा असत्य बोलने से बचना चाहिए और बाकी आप आकरशन का केंदर बनेंगे जीवन में आपको लोग पशंद करेंगे मतलब यानी कि आज के दिन आपको सरहना मिलेगी बहुत अच्छी स्थिति है आपका सामाजिक आर्थिक और पारिवारिक जीवन बढ़ेगा स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम में थोड़ी प्रेमी प्रेम का से दूरी हो सकती है लेकिन प्रेम फिर भी अच्छा रहेगा और ब्यापारिक जीवन से तो बहुत अच्छा रहने वाला है आज के दिन आप तन्मन से खुश और प्रफॉलित रहेंगे कारीच शेतर पर दिन के सुरुवात में से लेकर और दोपहर तक मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी इसके बाद संध्या के आसपास आपको आसा अनकूल रहनी आपकी जैसा सोच रहें बैसे ही प्रणाम आपको मिलेंगे और बैसी ही सफलता आपको मिल सकती है किसी अच्छे कारकरम में यानि सुब कारकरम में सम्रित होने के लिए बाहर जाना पड़ सकता है आज का दिन ब्यापार में छोटे छोटे बदलाओं के साथ अधिक भागदोर वाला हो सकता है नौकली पेशा लोग जो हैं उनके सहकरमियों में थोड़ा सा इर्थिया का भाव बढ़ सकता है विवाहिस सम्मन तो बहुत अच्छे रहेंगे ही जीवन के साथ तो जीवन साथी के साथ आपकी आत्मेता तो बनी रहेगी और भविश्य की चिंता नहीं करेंगे और आपके जो परिवार के लोग हैं मित्रों के साथ आपकी मुलाकात अच्छी रहेगी और उनके साथ आपके सम्मंद भी अच्छे रहेंगे आज आप कोई भी बड़ा निवेश भी कर सकते हैं और बाहरी विक्त से किसी बात पर अन्वन हो सकती है तो साब्धानी बढ़ते हैं आपकी मेहनत और परिस्ट्रम से कोई महत्व पूर्ण कार्य पूरा होगा आपका क्रोध पूर्ण विवार भी आपकी योजनाओं को थोड़ा डगमगा सकता है इसलिए क्रोध पर नियंतरन रखें इस बात का ध्यान रखें आर्थिक अपसरों का लाव उठाएंगे सभी शित्रों में प्रफावी रहेंगे जिवार में अच्छा रहेगा और आप अपने कारोबार को विस्तार करने की भी सोचेंगे आर्थिक मजबूती बढ़ेगी, लाव अच्छा रहेगा, जीवन सैली में सुधार होगा जोखिम उठाने में आप माहिर होंगे, तेजी से कार करेंगे, सक्रेता बढ़ेगी करीबी सही योगी होंगे, अनुसासन रखेंगे, बड़पन दिखाएंगे आप साक सम्मान बढ़ेगा, संसकारों को बल मिलेगा और आपकी स्तिरिष्टा लोगों को पसंद आएगी, और आर्थिक अफसरों का आप लाप भी उठाएंगे और सभी छेत्रों में प्रभावी रहेंगे, लोग प्रेता का ग्राफ आपका बढ़ेगा और परिवार में सुबता रहेगी आर्थिक द्रिष्टिकोर से आज का दिन अच्छा रहेगा, लाप दाई रहेगा, परिवार का बाताबरण आनन से भरा रहेगा मित्रों और परजिनों के साथ आनन पुरभक समय कुजार सकेंगे आपको आध्यात्मिक्ता में मन लगेगा, और धर्मकर्म में मन लगेगा, पिता के साथ सम्मंद अच्छे होंगे धन लाव रहेगा, कारव्यापार उमीद के अनरूप रहेगा, बिस्तार के अफसर होंगे, आर्थिक मजबूती बढ़ेगी लाव अच्छा रहेगा, जीवन सैली में सुधार होगा और प्रेम में अपने प्रेमी प्रेम का के साथ सम्मंद अच्छे रहेगे, आप उनका ध्यान भी रखेंगे, उनकी उपेच्छाओं पर खरे उतरेंगे मित्रता को बल मिलेगा, प्रेजनों से भेट होगी, प्रेम बढ़ेगा और जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर तकरार नहीं करनी है, और तकरार होगी भी नहीं, बहुत अच्छा रहेगा अपने विभार को संतुलित रखें, प्रेम संबंधों में भी आपने विभार को संतुलित रखें और आपकी आमदनी में भी बढ़ोत्री होने की योग बनेंगे आज का उपाय आपको बताते हैं कुम्राशिवालों के लिए आपना गरीब मजदूर को किसी जरुत में बेक्ति को उड़त की दाल दान कर सकते हैं और आप कवये और पच्छियों को दाना डाल सकते हैं, अनाज खिला सकते हैं और पीली बस्तू का दान कर सकते हैं यानि कि जैसे चने की दाल का दान कर सकते हैं केले का दान कर सकते हैं गुरुवार के दिन कर सकते हैं या आज के दिन भी कर सकते हैं इससे भी आपको लाव मिलेगा तो मित्रों आज मैंने आपको कुम राशिवालों के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की ये राशिफल सामाने राशिफल है सभी जात्कों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है क्योंकि आपकी जन कुणली में ग्रहों की स्थिति और आपकी बर्तमान दसा और अंतर दसा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति इन सभी बातों पर बहुत कुछ नहीं भर करता है इसलिए कोई भी बात आप अमल में लाने से पहले सम्मंधि छेत्र के विशे सलाह वर्षिले आप सभी स्वस्त रहें आईश्मान रहें धनवान रहें ऐसी मेरी स्रीकृष्ण भगवान से प्रार्थना है जै स्रीकृष्ण